नमस्कार साथियों, मैं Nagesh Kumar Pandey, प्रवक्ता D.ED.S.E.V.I R S V I संस्थान लखनऊ। साथियों, आज हम लोग सेम फोर के टीचिंग ऑफ मैथमेटिक्स पेपर में यूनिट सिक्स देखेंगे, अंकगणितीय शिक्षण, टीचिंग ऑफ अर्थमेटिक्स। उसमें दो चीज़ें महत्वपूर्ण से हम लोग देख रहे हैं कि अंकगणित का अर्थ क्या है तथा इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या रही है संक्षेप में, और दूसरा महत्वपूर्ण अंकगणित शिक्षण के उद्देश्य क्या-क्या हैं। तो प्रारंभ करते हैं। <clears throat> अगर हम लोग अंकगणित की मीनिंग के भाव में देखें तो अर्थमेटिक शब्द ग्रीक भाषा के शब्द अर्थमोस नंबर से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ है अंकों का विज्ञान, अर्थात साइंस ऑफ नंबर्स, तथा गणना करने की कला आर्ट ऑफ कंप्यूटेशन। इस प्रकार अंकगणित शब्द अर्थमेटिक्स शब्द का हिंदी रूपांतरण है। इसका शाब्दिक अर्थ है अंकों की गणना करने वाला विषय, अर्थात जिस विषय में अंकों के संबंधों का वैज्ञानिक अध्ययन एवं गणनाओं की कला में दक्षता प्राप्त की जाती है वह अंकगणित है। शिक्षा शब्दकोश में अंकगणित को परिभाषित करते हुए लिखा गया है कि अंकगणित अंकों से गणना करने की विधियों और विद्यमान संबंधों में प्रदत्त प्रारंभिक नियमों एवं सिद्धांतों का समूह है। अंकगणित का दैनिक जीवन में बड़ा ही विशेष महत्व है। अंकगणित के दैनिक जीवन में उपयोग ने अनेक लाभप्रद प्रवृत्तियों को सृजित करके अर्थव्यवस्था को नूतन दिशा प्रदान की है। बैंक, बीमा, कर, विदेशी व्यापार और उद्योग आदि का विकास अंकगणितीय सिद्धांतों के आधार पर ही हुआ है। अब हम लोग थोड़ा सा अंकगणित के विकास की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को देखते हैं, historical background of development of arithmetics.
गणित के इतिहास में सर्वप्रथम अंकगणित का विकास हुआ। इसके विकास में यद्यपि सभी प्राचीन राष्ट्रों ने कुछ न कुछ अपना योगदान दिया है, परंतु भारत उन सब में सबसे श्रेष्ठ योगदान प्रदान करने वाला देश है। इसलिए अंकगणित को भारतीय विज्ञान कहा जाता है। भारतीयों ने अन्य सभी देशों के लोगों से पहले तथा उनके प्रभाव से बिल्कुल अछूते रहकर इस विषय में उच्च कोटि की दक्षता प्राप्त की। यही कारण है कि आधुनिक अंकगणित में अन्य राष्ट्रों की तुलना में भारतीय परिकल्पनाओं, विचारधाराओं और अनुसंधानों की बहुलता है। इस विषय में द मार्गन महोदय लिखते हैं, यूनानियों में प्रचलित अंकगणित की तुलना में भारतीय अंकगणित अत्यंत उच्च कोटि का है। आज जिस अंकगणित का प्रयोग हो रहा है वह भारतीय अंकगणित ही है। अरब निवासियों ने भारतीयों से अंकगणित की शिक्षा प्राप्त की और उनके माध्यम से यूरोप वालों ने अंकगणित का ज्ञान प्राप्त किया। अंकगणित के क्षेत्र में भारतीयों की अत्यंत महत्वपूर्ण उपलब्धि दशमिक स्थानमान पद्धति का आविष्कार है। स्लेगल महोदय के अनुसार मनुष्य द्वारा किए गए आविष्कारों में वर्णमाला के बाद दशमिक स्थानमान पद्धति सर्वाधिक महत्व का है। दशमिक स्थानमान पद्धति शून्य के प्रयोग पर आधारित है। यदि शून्य और दशमिक स्थानमान पद्धति का आविष्कार न हुआ होता तो भारतीय अंक उसी प्रकार के अन्य अंकों से न तो श्रेष्ठ समझे जाते और न ही उनका सर्वत्र आदर ही होता। शून्य की महत्ता के संबंध में प्रोफेसर जी बी हेल्स्टेड महोदय लिखते हैं कि शून्य का आविष्कार इतना अधिक महत्वपूर्ण है कि उसकी प्रशंसा में जितना भी कहा जाए कम ही होगा। शून्य के जन्मदाता भारतीयों ने शून्य को स्थान, संज्ञा, आकृति एवं संकेत प्रदान करने के साथ साथ उसे उपयोगी शक्ति भी प्रदान की। यह उनकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। ज्ञान एवं बौद्धिक शक्ति के विकास में शून्य के आविष्कारों का सबसे महत्व अधिक है। यह निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि शून्य का आविष्कार कब और किस व्यक्ति के द्वारा हुआ, परंतु इसका सर्वप्रथम प्रयोग आचार्य पिंगल कृत छंद सूत्र में मिलता है, जिसकी रचना लगभग 200 ईस्वी पूर्व में हुई।
वैसे तो अंकगणित के ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में बहुत कुछ है, बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हमें D.ED.S.E.V.I को केंद्र में रख करके अपनी चर्चा करनी होती है तो हम इसके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को यहाँ पे रोकते हैं और इसके बाद हम लोग अंकगणित शिक्षण के उद्देश्य की तरफ चलते हैं। एम्स ऑफ मैथमेटिक्स टीचिंग। अंकगणित के शिक्षण को हम निम्नलिखित उद्देश्यों में विभाजित कर सकते हैं या निम्नलिखित उद्देश्यों से समझ सकते हैं। उद्देश्य संख्या एक, छात्रों को संख्याओं, संख्या प्रत्ययों तथा संख्या प्रतीकों का ज्ञान कराना तथा दैनिक जीवन में उनके उपयोग करने की योग्यता विकसित करना। उद्देश्य संख्या दो, छात्रों को संख्या, समय एवं स्थान के संबंध में व्यवहारिक ज्ञान देना। उद्देश्य संख्या तीन, छात्रों को अंकगणितीय सिद्धांतों को उचित रूप से समझने एवं उनका विश्लेषण कर सही निष्कर्ष निकालने की क्षमता विकसित करना। उद्देश्य संख्या चार, छात्रों में अंकगणितीय व्यवहारिक समस्याओं के हल खोजने की योग्यता उत्पन्न करना। उद्देश्य संख्या पाँच, छात्रों को मात्र संख्या, दूरी एवं भार आदि का सही ज्ञान कराना। छात्रों में शीघ्रता एवं शुद्धता से अंकगणितीय गणनाएं करने की योग्यता विकसित करना। उद्देश्य संख्या सात, छात्रों को अंक गणित का ज्ञान कराकर उनमें तर्क शक्ति एवं निर्णय शक्ति का विकास करना। उद्देश्य संख्या आठ, छात्रों में अंकगणित के प्रति रुचि उत्पन्न करना तथा छात्रों को अंकगणित हेतु अधिगम के लिए प्रेरित करना। तो विषय की बाध्यता को देखते हुए यह चर्चा यहाँ पे रुकते हैं। आपको कैसा लगा अवश्य सुझाएं, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।